आज हम आपको लाइट पिंक कलर के suit पर रोज़ फ्लावर बनाना बताएँगे। ये फ्लावर हम मल्टी कलर से बनाएँगे और जो पत्तियाँ हैं वो हम सैप ग्रीन से बनाएँगे और एक दो पत्तियाँ हम जो है इंडियन रेड कलर से बनाएँगे और एक दो पत्तियाँ जो हमने वो है मिक्स कलर से बनाएँगे मल्टी शेड की। और देखिए जैसे हमने ग्रीन पत्तियाँ बनाई हैं, उसमें ये जो पत्ती बना रहे हैं हम, ये मुड़ी हुई पत्ती है बीच में से। और जैसे ये पत्ती है, ये हमने मल्टी कलर से बनाई है, बीच में सैप ग्रीन और इंडियन रेड भी डाला है और इसकी अच्छी तरह से शेडिंग कर देनी है। और एक पत्ती हमने जो है इंडियन रेड से बनाई है। और इसी तरह से सारी पत्तियाँ हम कंप्लीट कर लेंगे। और जो फूल के नीचे वाला भाग है, उसमें भी हम सैप ग्रीन कलर भर देंगे पत्तियों के ऊपर और डंडियाँ भी हम जो है इंडियन रेड से कर देंगे। और जो फूल के इर्द गिर्द छोटे फूलों के आसपास को जो पत्तियाँ होती हैं छोटी, वो भी हम सैप ग्रीन के साथ ही फिल करेंगे। और जो छोटे फूलों की डंडियाँ हैं, वो हम थोड़ा सा इंडियन रेड डालकर सैप ग्रीन में उससे हम फिल बनाएँगे। और जो ये आप पत्तियाँ देख रहे हैं फूल की, ये हमने रेड कलर अंदर वाली साइड लगाया है और उसके ऊपर पिंक कलर है, उस, उसके बाहर वाली साइड है जो ऊपर वाली साइड, वो हमने वाइट कलर से शेडिंग की है। और सभी पत्तियाँ हम इसी तरह से करेंगे और बीच बीच में हम जो पत्तियाँ हैं वो हम मल्टी कलर और कलर से भी किसी भी कलर से बना सकते हैं, दो चार पत्तियाँ ताकि वो जो फूल है वो मल्टी कलर का लगे। ये कलर जो है हमने सैप ग्रीन और वाइट से बनाया है, पास्ता कलर, लाइट पास्ता। और इस कलर से हमने जो है पत्ती, वो मुड़ी हुई पत्ती बनाई है। और उसके जो आसपास साइडों पर है वो हमने ग्रे कलर लगाया है। और उसके ऊपर वाली साइड जहाँ पर वो मुड़ी हुई है वो हमने वाइट कलर लगा के शेडिंग की है। और इसी तरह से आपने कोई पत्ती ज़्यादा लाइट और कोई डार्क बनाकर इन्हीं कलरों से हमने यानी कि दो या तीन कलरों से हमने ये सारे जो फूल हैं इसी तरह से बना देना है। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये पत्ती में हमने, इस पत्ती में हमने थोड़ा वाइट ज़्यादा रखा है और जो पत्ती हम अब बना रहे हैं उसमें उससे भी ज़्यादा थोड़ा वाइट रखा है। और इसी तरह से हमने इन्हीं कलरों से अलग अलग कलर पत्तियों में दिखाने हैं, कहीं पर ज़्यादा लाइट और कहीं पर डार्क। इस पत्ती में भी हमने वाइट कलर ज़्यादा लगाया है और पास्ता कलर ऊपर वाली साइड लगाकर हल्का सा पिंक कलर बीच वाली साइड लगाया है। और इसके ऊपर से जो छोटी पत्ती आ रही है वो भी हमने इसी तरह से मल्टी कलर की ही बनाई है। और जो बीच वाला पार्ट है फूल का, जो पत्ती अब हम बना रहे हैं, वो हमने बीच में से वाइट रखी है पत्ती और साइडों में से ऊपर और नीचे वाली साइड से हमने थोड़ा सा डार्क कलर लगाया है ताकि वो मुड़ी हुई दिखाई दे रही है पत्ती और उसकी जो छाया है वो नीचे की तरफ़ पड़ रही है। और इसी तरह से हमने सारे पार्ट है जो अलग अलग कलरों से, उन्हीं कलरों से थोड़ा कोई डार्क, थोड़ा कोई ज़्यादा डार्क बनाया है। और इसी तरह से हमने बीच वाला पार्ट रेड कलर से फिल करके उसके ऊपर वाइट और पिंक कलर की शेडिंग की है। और बीच वाले जो पार्ट होते हैं फूल के छोटे छोटे वो भी हमने वाइट कलर से ही बनाए हैं। और इसी तरह से हमने सारे जो पत्तियाँ हैं उनके ऊपर जो है वो रेड कलर से आउटलाइन की है। और इस तरह से जो हमारा फूल है वो बन के कंप्लीट तैयार हो गया है। और जो हमने मुड़ी हुई पत्तियाँ दिखाई दे रही हैं वो भी हमने थोड़ी सी वाइट ही रखनी है, ऊपर से थोड़ा सा वाइट कलर लगा देना है। और ये कलर हमारा जो डिज़ाइन है हमारा वो कंप्लीट हो जाता है फूल का। अब हम आपको छोटे फूल और जो है इसमें पंछी है जो वो बनाना बताएँगे। इसी तरह से आपने जो फूल है वो पर्पल कलर के बनाने हैं, छोटे फूल हैं जो, उसके जो छो, उससे भी छोटे फूल हैं जो अभी खिले दिखाई नहीं दे रहे हैं कि जैसे बंद हैं वो अभी खिले नहीं हैं, वो फूल हैं जो वो हमने ऊपर वाली साइड से जैसे वीडियो में हम दिखा रहे हैं थोड़ा सा लाइट पिंक कलर का बनाना है और नीचे वाली साइड जहाँ पर फूल खिल रहा है वहाँ वाली साइड हमने थोड़ा सा पर्पल कलर लगा के उसकी शेडिंग करनी है अच्छी तरह से। आप इसमें वाइट कलर भी यूज़ कर सकते हैं पिंक की जगह, या फिर आप पिंक में थोड़ा सा वाइट लेके भी आप इसी तरह से कलर बनाकर उसमें शेडिंग कर सकते हैं। इसी तरह से आपने सारे फूल हैं जो पर्पल कलर के बनाने हैं। और इसके बाद हम जो पक्षी हैं ऊपर फूल की तरफ वो बनाएँगे और जो पत्तियाँ हैं उसमें हम रेशे बना देंगे। वो आप जो इंडियन रेड पत्ती है ब्राउन कलर की है, उसमें आप ब्राउन, डार्क ब्राउन कलर के रेशे बना सकते हैं और दूसरी पत्तियों में ग्रीन। इसी तरह से हम पर्पल कलर के जो फूल हैं उसमें हम वाइट कलर के रेशे बनाएँगे और जो छोटे फूल हैं उसमें हल्के हल्के डंडी वाली साइड पे पर्पल कलर के जो रेशे हैं वो बना देंगे और पक्षी में हम जो है फ्रोजी कलर भरेंगे और उसके जो सर की ऊपर वाली साइड है वो हम लाइट दिखाने के लिए थोड़ा हल्का लाइट कलर उसमें वाइट कलर डालकर लाइट कलर दिखा रहे हैं। और जो नीचे वाली साइड है उसका पार्ट, पेट वाली साइड, वो हम ऑरेंज और येलो से करेंगे और उसकी पूंछ जो है वो थोड़ी सी इंडियन रेड दिखाई देती है, इसी तरह से करेंगे। और जो उसके पंख है वो भी हम फिरोजी कलर और वाइट कलर से बनाएँगे और ऊपर वाली साइड हम वाइट कलर दिखाई देगा, जैसे कि पक्षी के पंख होते हैं उसी तरह से दिखाई देगा, बिखरे हुए पंख। और इसी तरह से हम इसकी जो चोंच है वो वाइट और ब्राउन कलर से बनाएँगे और नीचे वाली साइड आपने थोड़ा सा ब्राउन कलर डार्क रखना है और ऊपर वाली साइड वाइट थोड़ा रखना, ज़्यादा रखना है। और इसी तरह से इसी कलर से हम उसके पाँव बना देंगे। और आँख जैसे हम आपको हर वीडियो में दिखाते हैं कि हमने वाइट और ब्लैक से बनानी है और इस तरह से जो है डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो जाता है। और वीडियो अच्छी लगी तो आप शेयर ज़रूर किया कीजिए और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कीजिए ताकि हम।